नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। और छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा दोस्तों आज हुआ है इसका एग्जाम। और चलिए इसका दोस्तों संभावित जो Answer key है वो हम यहाँ पर जानने वाले हैं। और अभी हम दोस्तों यहाँ पर सीडीपी और हिंदी का बताने जा रहे हैं, बाकी दो सब्जेक्ट सॉरी तीन सब्जेक्ट का आपको नाइट में देने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र सबसे पहले तो देख लीजिए, संज्ञानात्मक विकास की पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की अवधि है दोस्तों ये है दो से सात वर्ष। जीन पियाजे द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत है, तो ये कॉग्निटिव डेवलपमेंट संज्ञानात्मक विकास का है। बालक का विकास प्रारंभ होता है एकदम सही गर्भावस्था से। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> किसने कहा था किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है? दोस्तों इसको सब लोग सही बनाए होंगे, ये है स्टेनले हॉल। यह कथन किसका है? शैशवावस्था में सीखने की सीमा और तीव्रता विकास की किसी अवस्था की तुलना में बहुत अधिक होती है। तो दोस्तों ये कहा था स्किनर ने। अगला है दोस्तों, किशोरावस्था में विकास प्रक्रिया में शामिल नहीं है। तो दोस्तों ये भाषा विकास है, बाकी सब शामिल है। क्वेश्चन नंबर सेवन, तर्क, जिज्ञासा और निरीक्षण शक्ति का विकास जो है किस आयु में होता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सात वर्ष में ये जो है शुरू हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं, यह कथन किसका है? तो दोस्तों ये है हरलाक का। कौन सी प्रक्षेपित विधि नहीं है? तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है दोस्तों, लेकिन ये कंफर्म है स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण जो है ये प्रक्षेपित विधि नहीं है, अर्थात सही उत्तर यहाँ पर डी होना चाहिए। परिणामात्मक और गुणात्मक पक्ष सम्मिलित रहते हैं। देखिए परिमाणात्मक तथा गुणात्मक पक्ष सम्मिलित रहते हैं, तो दोस्तों मेरे को इसमें ज़्यादा सही उत्तर ना विकास में ही लग रहा है। ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर, व्यक्तिगत मनोविज्ञान का जन्मदाता किन्हें आ, कहा जाता है? तो यहाँ पर दोस्तों मैं कंफ्यूज हूँ कि किन को कहा जाता है। मेरे ख्याल से आ, मैं इसको जो है स्टार लगा देता हूँ, लेकिन फिर भी चलिए मैं एक आंसर ले लेता हूँ। मैं यहाँ पर एक आंसर जो है युंग को ले लेता हूँ। ठीक है, संवेदी क्रियात्मक खेल किस अवस्था का है? तो दोस्तों ये है शैशव काल का। बारह का दोस्तों से उत्तर है ए, शैशव काल का। आगे बढ़ते हैं। शारीरिक वृद्धि पर प्रभाव डालने वाली ग्रंथि है दोस्तों ये पिट्यूटरी जो ग्रंथि ग्रंथि बोला जाता है यही है। सामाजिक तत्व में सभी शामिल है केवल एक को छोड़कर। तो दोस्तों ये जन्म क्रम है, ये जो है शामिल नहीं है, बाकी पारिवारिक संबंध है, पड़ोस है, लोगों का व्यवहार है, ये सब शामिल है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन सा जन्मजात प्रेरणा का उदाहरण है? तो दोस्तों यहाँ पर भूख है, भूख प्यास ये दोनों जो है जन्मजात प्रेरणा होते हैं। जीन पियाजे के अनुसार सीखने के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? शिक्षार्थी द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोज, वयस्कों के व्यवहार का अवलोकन करना, आसन न्याय में विश्वास, शिक्षकों और अभिभावकों का सुदृढ़ीकरण। दोस्तों ये सही उत्तर ये है।
सत्रह, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा विशेष विद्यालय की अपेक्षा नियमित विद्यालय में बेहतर होती है क्योंकि वहाँ पर कोई लैंगिक भेदभाव नहीं, सामान्य छात्रों से प्रतिस्पर्धा अच्छा सहयोग। दोस्तों ये इक्विटी और इक्वलिटी ये जो है सही उत्तर लग रहा है, क्योंकि जो ए ऑप्शन है ना बी में इंक्लूड हो जा रहा है। बच्चे सक्रिय रूप से दुनिया के बारे में अपनी समझ का निर्माण करते हैं, यह कथन जो है किसका है? तो दोस्तों ये कथन है जीन पियाजे का, अर्थात अठारह का दोस्तों सही उत्तर है सी। उन्नीस, एक छात्र को गिटार सीखने में आनंद आता है और लंबे समय तक अभ्यास करने के बावजूद उसे संतुष्टि मिलती है। तो दोस्तों वो आंतरिक रूप से प्रेरित है, इसलिए लंबे समय के बाद भी उसको आनंद मिल रहा है। किशोरावस्था का वह काल है, किशोरावस्था वह काल दोस्तों ये ग्यारह से उन्नीस जो है होता है। दस भी कई जो मनोवैज्ञानिक उन्होंने इंक्लूड किया है, लेकिन यहाँ पर ग्यारह से उन्नीस है, यही सही है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन संज्ञान का घटक नहीं कॉग्निटिव का? तो देख लीजिए भावनाएं हैं, विचार है, ध्यान है, प्रेरणा है, परसेप्शन, अटेंशन, ये दोनों तो कंफर्म है। आ, मेरे को लगता है ए और बी इक्कीस देख लीजिए, ए और बी में से एक होगा। मेरे को लग रहा है भावनाएं जो है ना वो जो है इसका सही आंसर है, घटक नहीं है बोल रहे हैं ना, विचार थॉट्स होना चाहिए, ठीक है। तो सही उत्तर होना चाहिए ए। निम्नलिखित में से कौन सा कारक लोकोमोटिव जो विकलांगता वाले छात्रों के सफल समावेशन में बाधा डालता है? लचीला पाठ्यक्रम, फ्लेक्सिबल करिकुलम, दुर्गम बुनियादी ढांचा। दोस्तों सही उत्तर यही लग रहा है, ठीक है। यहाँ पर लोकोमोटर जो डिसेबिलिटी है दोस्तों ये बी ही सही उत्तर है। आगे बढ़ते हैं। तेईस, मनुष्य में विकास होता है, तो दोस्तों ये विकास जो है जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। विकलांग बच्चों के लिए एकीकृत शिक्षा के केंद्र प्रायोजित योजना का उद्देश्य विकलांग बच्चों के लिए शैक्षिक अवसर प्रदान करना है। दोस्तों ये नियमित स्कूल है, ठीक है। कॉलम ए एवं कॉलम बी को सही से विकल्प द्वारा मिलान करें। डिसलेक्सिया जो है वो पढ़ने और भाषा कठिनाई है, डिसग्राफिया जो है लिखने वाला है। तो दोस्तों पच्चीस का हमारे पास सही उत्तर बन रहा है यहाँ पर सी, ठीक है। ये आगे बढ़ते हैं। एक विशेष शिक्षा शिक्षक की जिम्मेदारियां, एक विशेष शिक्षा मतलब स्पेशल एजुकेशन। दोस्तों स्पेशल एजुकेशन में भी बीएड और डीएड होता है, तो स्पेशल एजुकेटर की भूमिका क्या होना चाहिए? तो देखो प्रत्येक छात्र को ट्यूशन प्रदान करें, नियमित प्रशिक्षण और आकलन करें, ये तो सही है, पक्का है बी। विद्यार्थी को आईईपी, ये दोस्तों आईईपी जो ही ये जो पहला है ना वही है, ठीक है, इंडिविजुअल एजुकेशन प्रोग्राम, ऐसा इसका फुल फॉर्म होता है। और सभी छात्रों के साथ समान व्यवहार करें। तो दोस्तों यहाँ पर बी और सी तो कंफर्म है, ठीक है। अब बी और सी के साथ कौन है यहाँ पर? तो ए आ रहा है। तो मेरे को लगता है सभी छात्रों को tuition provide one to one tutoring, ये दोस्तों ये ट्यूशन जो शब्द है ना थोड़ा अलग हो जा रहा है, मतलब प्रत्येक छात्र को जो है पर्सनली देखना। तो दोस्तों ए बी सी तीनों सही है, अर्थात सही ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर ये है, ठीक है। सभी छात्रों के साथ समान व्यवहार ये नहीं है। कहने का तात्पर्य, चूंकि स्पेशल एजुकेटर है तो अलग अलग छात्र के प्रकार होंगे, उसके साथ अलग अलग प्रकार के व्यवहार जो है वो करना यहाँ पर बनता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रचनात्मकता आमतौर पर इसके साथ जुड़ी होती है। दोस्तों ये डाइवर्जेंट थिंकिंग है। एक समस्या के बहुत सारे जब हल कोई सोचने लगता है तो दोस्तों इसको बोलते हैं डाइवर्जेंट थिंकिंग। इससे जो है क्रिएटिविटी आती है। शिक्षा का अधिकार नियम 2009 को उद्देश्य किस स्तर के बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा को एक अधिकार बनाना है। दोस्तों ये प्राथमिक और मिडिल है, लेकिन मिडिल का ऑप्शन नहीं है तो प्राथमिक स्तर सही उत्तर है, छह से चौदह। आगे बढ़ते हैं, पाठ्यक्रम अनुकूलन प्रक्रिया के चरणों को व्यवस्थित करें। तो दोस्तों पाठ्यचर्या के अनुकूल के लिए आवश्यकता निर्धारण उनतीस का दोस्तों यहाँ पर सही उत्तर है ए है, ए बी डी सी। पाठ्यचर्या अनुकूलन लागू करना, ये लागू करना लास्ट में होगा। तीस, वंचित पृष्ठभूमि के बच्चों की जरूरतों को पूरा करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए, ठीक है, देखो उनके बारे में और अधिक जानने की कोशिश करें, उन्हें कक्षा में चर्चा में शामिल करें। सही उत्तर यही होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हिंदी का इकतीस, हिंदी भाषा में उन स्वरों की संख्या जिसमें हवा बिना रुकावट के मुख से बाहर निकलती है। दोस्तों जिस कहना चाहिए वर्ण को बोलने में हवा जो है बिना रुकावट के बाहर निकलती है उसको ही स्वर कहते हैं। तो यहाँ पर ग्यारह दोस्तों सही उत्तर है। अनुनासिक चिन्ह की उपयोगिता के आधार पर संभावित शब्दों में से सही शब्द का चयन करें। यहाँ पंखुड़ी लिखा गया है, लेकिन दोस्तों ये पंखुड़ी जो है ये सही नहीं लग रहा है क्योंकि ये चंद्रमा नहीं लगता है, ठीक है, इसको अनुस्वार शायद तक बोला जाता है। अनुनासिक ये पंखुड़ी ये ज्यादा सही है, मेरे ख्याल से सही उत्तर यहाँ पर सी होना चाहिए, ठीक है। याद रखिए पंखुड़ी, आप मतलब कोई भी नाम सुनते हैं तो वो ज्यादा करके आंसर चला जाता है, लेकिन पंखुड़ी वैसा नहीं लिखा जाता है, ठीक है। ये जैसे गांव लिखते हैं ना तो उसमें ये वाला चीज यूज होता है। तो सही उत्तर यहाँ पर मेरे ख्याल से तो सी बनना चाहिए। तैंतीस, अत्यधिक तो दोस्तों ये इसको यण संधि बोल देते हैं, ठीक है ना, अय पैदा हो रहा है ना, देख लीजिए यण संधि। चौंतीस, देख लीजिए जिसका कोई शत्रु ना हो अजात शत्रु, ये सही उत्तर है। नीचे दिए गए संभावित उत्तरों में से सही मिलान कर उत्तर दीजिए। तो दोस्तों ये चार पाई जो है ना ये देशज शब्द है एंड अफसोस जो है ना ये दोस्तों फारसी का शब्द है, तो बी का फोर ए का दो, तो ये सी सही उत्तर है। छत्तीस, घोड़ा शब्द दोस्तों ये तुरंग है, ठीक है। सैंतीस, दिए गए तद्भव शब्द का तत्सम रूप संभावित उत्तरों में से चुनकर लिखिए। पैर का दोस्तों पद, ठीक है, सही उत्तर ये है। जो शब्दांश शब्द से पहले लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं वे कहलाते हैं, दोस्तों ये कहलाता है उपसर्ग। उनतालीस, नीलकमल में कौन सा समास है? दोस्तों विशेषण विशेषज्ञ वाला यहाँ जो है आ, बात हो रही है, तो ये है दोस्तों कर्मधारय समास। थर्टी नाइन का दोस्तों उत्तर है बी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चालीस, दिए गए अनेकार्थी शब्दों का सही मेल कीजिए। गति, पानी, अर्थ। देखिए कनक का तो देख लीजिए यहाँ पर हो जाएगा, ये सोना धतूरा, मतलब डी का तीसरा, डी का तीसरा इन दोनों में है, ठीक है ना। और बाकी गति का चाल हो जाएगा तो ए का चौथा, अर्थात सही उत्तर क्या है पर सी है। दिए गए प्रत्ययों से मिलान कर सही जोड़ी बनाइए, तो ये बिछौना हो जाएगा, देख लीजिए सी का दो, ये सी का दो यहाँ पर, और ये सजावट ए का चार, अर्थात सही उत्तर दोस्तों यहाँ पर सी निकलेगा। दास्ता शब्द संज्ञा के कौन से प्रकार के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों दास्ता एक भाववाचक संज्ञा है, ठीक है। दास्ता या दासत्व कह सकते हैं। दास जो है ना वो जातिवाचक संज्ञा आ जाएगा, लेकिन दास्ता दासत्व ये क्या है, भाववाचक संज्ञा आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, गुलामी कह सकते हैं उसको। 43 जिसे देखो वही मोबाइल से खेल रहा है, इसमें दोस्तों निश्चयवाचक सर्वनाम लग रहा है और यही सही उत्तर होना चाहिए। चवालीस, तुम बहुत मिठाई खाते हो, कौन सा विशेषण है? तो दोस्तों अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण यहाँ पर बन रहा है, ठीक है, क्योंकि संख्यावाचक हो नहीं सकता, क्योंकि मिठाई जो है संख्या में भी हो सकता है और बिना संख्या के हो सकता है। उदाहरण के लिए लीजिए रबड़ी एक मिठाई है, उसका कोई संख्या नहीं होता है, तो सही उत्तर अनिश्चित परिमाणवाचक। 45 ले लीजिए, वाक्य के कौन से अंग होते हैं, मतलब दो प्रकार के अंग होते हैं वाक्य के, उद्देश्य और विधेय। सही उत्तर यहाँ पर सी है। 46 यदि वर्षा होगी तो फसल अच्छी होगी। दोस्तों यहाँ पर है संकेतवाचक वाक्य। नीचे दिए गए वाक्य शुद्ध रूप में लिखना है, तो मुझे एक कप गर्म चाय चाहिए, सही उत्तर सी है। 48 आम के आम गुठली के दाम, तो दोस्तों ये दोहरा लाभ होना है। क्वेश्चन नंबर 49 देख लीजिए, दिए गए मुहावरों का अर्थ सहित समुचित मिलान करना है। तो देख लीजिए, बल्लियां उछालना बहुत प्रसन्न होना है, आंखों में खटकना बुरा लगना है, हाथ धो बैठना मतलब खो देना है, हाथ लगना माने मिलना है। बी का बी दोस्तों यहाँ पर सही उत्तर होना चाहिए। देख लीजिए ए का तीसरा, बी का फर्स्ट एंड सी का फोर और डी का सेकंड, ठीक। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, दिए गए शब्दों को क्रम में जमाकर लोकोक्ति को पूर्ण कीजिए। अधभर अधजल गगरी छलकत जाए, अर्थात तीन चार एक दो, तीन चार एक दो। सही उत्तर क्या है? डी है। स्वयं अपनी हानि करना, मतलब कि ये है दोस्तों अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना। क्वेश्चन नंबर 52, बच्चों में भाषा अर्जन की क्षमता। दोस्तों ये जन्मजात होती है, ठीक है, है ना, ये नैसर्गिक होती है, प्राकृतिक होती है, माता पिता से मिलती है, प्राथमिक विद्यालय से मिलती है। तो देखो भाषा कहना चाहिए माता पिता से मिलती भी है, प्राथमिक विद्यालय से भी मिलती है, लेकिन ये अर्जन की क्षमता दोस्तों ये जन्मजात ही होती है, ठीक है। तो ये सही उत्तर यहाँ पर ए ही बनेगा, डी किसी ने लगाया है तो मेरे ख्याल से ये गलत है, ठीक है। सही उत्तर यहाँ पर ए होना चाहिए। बावन, बच्चे अपनी भाषा में तर्क करने का अवधारणा करने में आ, सक्षम हो जाते हैं। तो दोस्तों ये है जिसको पूर्व बाल्यावस्था लगभग बोला जाता है, दस वर्ष की आयु में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा की कक्षा हेतु सबसे अधिक महत्वपूर्ण है शिक्षक का भाषा ज्ञान, लिखित भाषा, समृद्ध वातावरण, वर्णमाला चार्ट, खेल सामग्री। दोस्तों ये जो प्रिंट रिच वातावरण है ना, ये जो है ज़्यादा महत्वपूर्ण है। शिक्षक का भाषा ज्ञान यहाँ पर नहीं है। देखो बच्चे को भाषा सिखाना है, अगर कक्षा में सभी तरह से आ, मतलब कहना चाहिए कहानी लिखा रहे, चित्र बना रहे, कौवा वाला जो है कहानी छपा रहे, तो वो दोस्तों ज़्यादा इफेक्ट करेगा, इवन कहना चाहिए शिक्षक का जो भाषा ज्ञान है उससे भी। इसलिए आजकल सरकार जो है आ, कक्षा को प्रिंट रिच वातावरण में बदल रही है। चारों तरफ लिखावट बना हुआ है, चार्ट वगैरह तो अलग टंगा रहता है, मतलब वर्णमाला चार्ट सी जो है बी में इंक्लूड है और डी भी बी में इंक्लूड है, क्योंकि ये सब चीज कक्षा के प्रिंट रिच वातावरण में उसमें इंक्लूड होती है। तो फोर्टी फोर, फिफ्टी फोर का सही उत्तर यहाँ पर बी है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, बच्चों में भाषाई क्षमता का सर्वाधिक विकास होता है। तो दोस्तों बच्चों में भाषाई क्षमता का सर्वाधिक विकास सामाजिक अंतःक्रिया से होता है। 55 का दोस्तों से उत्तर है डी। प्रारंभिक स्तर में लेखन कौशल के विकास की शुरुआत करनी चाहिए। लेखन कौशल तो दोस्तों मनचाही आड़ी तिरछी लाइन खिंचवाकर, ये सही उत्तर है, ठीक है। चित्रों में सही तरीके से रंग भरवाकर, नहीं लेखन कौशल बोल रहा है ना, नाम लिखवाकर वर्ण लेखन द्वारा, नहीं, सही उत्तर यहाँ पर सी ही बनना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। पढ़ना व सुनना कौशल में मुख्य रूप से निहित है। देख लीजिए, पढ़ना और सुनना कौशल, ध्यान केंद्रित होना। देखो सुनेगा तब जब ध्यान केंद्रित होगा, समझ होना, भाई जब तक कहना चाहिए वो पढ़कर उसको समझता नहीं है तो पढ़ना व्यर्थ है। लय व हाव भाव, अगर वो पढ़ रहा है तो लय हाव भाव होना ही चाहिए। उपरोक्त सही यहाँ पर आंसर बनना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 58 देख लीजिए। भाषा के सभी पक्ष और योग्यता की जांच हेतु होना चाहिए। तो दोस्तों ये सतत मूल्यांकन जो है होना चाहिए। लेखन कौशल के समुचित आकलन के लिए उपयुक्त विधि है, ठीक है। तो दोस्तों ओपन क्वेश्चन है, ये ज़्यादा बेटर है, ठीक है। सुलेख वस्तुनिष्ठ है, पाठ आधारित प्रश्न नहीं। आ, किसी भी आ, मेला गया है बच्चा तो मेला का वर्णन कीजिए, ये एक खुला प्रश्न है, ओपन, ठीक है। साठ है, भाषाई कौशल के आकलन के संबंध में सत्य कथन है। तो देखिए आकलन केवल छात्रों के लिए उपयोगी होता है, गलत है, ठीक है, ये शिक्षक के लिए भी उपयोगी होता है। भाषाई कौशल को अन्य विषय की कक्षा में भी परखा जा सकता है, एकदम सही उत्तर बी है।
भाषा का आकलन केवल पाठ्य पुस्तक संबंधित होना चाहिए, ये भी गलत है। भाषाई आकलन में मातृभाषा को स्थान नहीं देना चाहिए, ये भी गलत है। साठ का दोस्तों सही उत्तर है बी। तो दोस्तों ये रहा दो पार्ट सीडीपी और हिंदी। बाकी तीन पार्ट के वीडियो आपको आ, कोशिश करेंगे शाम तक आपको मिल जाए, ठीक है। इसमें हो सकता है कहीं हम मिस कर रहे होंगे, आपके हिसाब से अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसका हमने गलत आंसर लिया हो तो नीचे जरूर कमेंट कीजिए, हम उस पर रिव्यू करेंगे, रिव्यू करेंगे। एंड वीडियो में लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.